करेला ना खाने वाले लोग भी करेला मांग मांग के खाएंगे और सारा चट कर जाएंगे। ऐसी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ मैं आपके साथ। तो वीडियो पसंद आए अगर तो लाइक कर दें, शेयर करें और अगर नए हैं तो कमेंट करना ना भूलें। तो आगे बढ़ते हैं। हमने लिया है करेला, उसको बीज से हमें काट लेना है और उसके अंदर जितने भी बीज वगैरह हैं वो सारा चम्मच की मदद से आप निकाल लें। एक छोटा साइज़ का चम्मच ले लें और उसको बढ़िया आसानी से घुमा घुमा के सारे बीज निकाल लें। अब ये रहे हमारे करेले अलग और बीज अलग। अब हमको लेना है एक कढ़ाई में पानी और पानी में डालना है आधा से एक चम्मच नमक, स्वाद अनुसार डाल लें। सारा नमक का फ्लेवर तो आने वाला नहीं है क्योंकि ये हमने पानी में डाला है। साथ ही हमने एक चम्मच हल्दी डाल दी है और डाल दिया है लाल मिर्च टुकड़े कर करके। अब हमने जो करेले लिए थे ना, काट के तैयार किए थे, वो इसमें डाल देना है। पाँच से सात मिनट के लिए इसको उबालना है और जब वो हल्का सा नरम हो जाए, पाँच सात मिनट हो जाए, तो सारे करेलों को बाहर निकाल लें और एक कढ़ाई में तेल ले लें। गर्मा गर्म तेल में ये जो करेले बनाए हैं ना, वो बस अब हमको इसको तल देना है। तो बिल्कुल माने मेरी बात, बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगता ये करेला, बहुत ही ज़्यादा स्वाद हो जाता है इसका।
अब
ये गर्मा गर्म तेल में पाँच से सात मिनट तक हमको करेले को अलट पलट करके तलते रहना है। अच्छे से सारा करेला जब तल जाएगा तब हम इसको बाहर निकालेंगे। अभी ये तल रहा है, अच्छे से ध्यान रखें, सारे सारे तरफ से हमको तलना है और तलने के बाद अब हम इसको बाहर निकालेंगे। जब बाहर निकालेंगे तो ख़ास ध्यान रखें किसी भी करेले में तेल ना भरा हो, अच्छे से तेल निथार लें और सारा का सारा करेला बाहर निकाल लें। ये देखिए मैं थोड़ा देर इसी में रख रही हूँ। जब ये तेल निथर जाएगा तो हम सारा करेला धीरे धीरे करके बाहर निकाल लेंगे। तो रुक जाइए भाई, वीडियो अगर पसंद आ रही है तो लाइक तो कर दें और अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये रहा करेला। अब इसी तेल में हमने आधा चम्मच ज़ीरा डाल दिया है और ढेर सारी प्याज काट के रखी थी मैंने। तीन प्याज हैं भाई ये, तीन प्याज को बारीक बारीक मैंने काटा था और इसको गर्मा गर्म तेल में डाल दिया। ये वही तेल है जिसमें हमने करेला फ्राई किया था। और अगर आपको वो जो करेले के बीज हैं वो खाने की इच्छा है तो आप यहीं पर प्याज के साथ ही उसको डाल दें, तो वो भी साथ ही साथ फ्राई हो जाएगा और बहुत ही अच्छा फ्लेवर भी आएगा। और अगर आप नहीं खाते हैं तो ना डालें। अब जब प्याज फ्राई हो जाए तो उसमें धनिया पाउडर डालें, ज़ीरा पाउडर डालें, मैंने आमचूर पाउडर भी डाला है। आप अगर टमाटर डालेंगे तो आमचूर पाउडर की ज़रूरत नहीं होगी। साथ ही डालेंगे हल्दी पाउडर आधा चम्मच, आधा चम्मच लाल मिर्च और आधा चम्मच नमक। साथ ही इन सब के ऊपर पानी डालना है और जल्दी जल्दी से चम्मच चला के इन सारे मसालों को भून लेना है।
तो जब आप चम्मच चला के मसाले भूनेंगे तो ध्यान रखें कि आँच अपनी तेज़ी रहने दें और साथ ही हमको डाल देना है इसमें गाढ़ी सी दही। तो एक कप दही मैंने इसमें गाढ़ी गाढ़ी दही डाल दी है और अब थोड़ा देर हम इसको मसाले के साथ पकने देंगे। बहुत अच्छा स्वादिष्ट सा ग्रेवी हमारा बन के तैयार है। इसमें वो करेले जो हमने पहले से पका के तैयार कर चुके हैं, इसमें हम मिला देंगे और बहुत ही बढ़िया सी करेले की ग्रेवी सालन बन के तैयार है, जो खाने में बहुत ही लजीज लगता है। आप ज़रूर ट्राई करें इस तरीके से। जो करेले का कड़वाहट है वो बिल्कुल चला जाएगा और बहुत ही स्वादिष्ट ग्रेवी बन के तैयार होगी। Thank you for watching. Subscribe करना ना भूलें, जल्दी से लाइक कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.